नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आपका स्वागत है हमारे चैनल Tricks Adda में।
आज मैं आपको बताने वाला हूँ DP, WiFi, EAT, date, PAN, ETC, इन सब का पूरा नाम होता क्या है। जो आप अपने मोबाइल फ़ोन से सेल्फी लेते हो, उसको व्हाट्सएप पे प्रोफाइल पिक लगाते हो, फेसबुक पे शेयर करते हो, इंस्टाग्राम पे शेयर करते हो, बहुत सारे सोशल साइट पे जो आप शेयर करते हो, आपको पता है उसका पूरा नाम क्या होता है? आज मैं बताने वाला हूँ आपको डीपी, वाईफाई, पैन, डेट, इन सब का पूरा नाम। तो चलिए चलते हैं बिना किसी देरी के।
नंबर फर्स्ट है LCD। LCD का फुल नेम बहुत सारे लोग नहीं जानते होंगे। जिनके घर में अगर LCD होगा भी उसको भी नहीं पता होगा कि LCD का मतलब क्या होता है और LCD का फुल फॉर्म क्या होता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ LCD का फुल नेम क्या होता है। LCD बोले तो liquid crystal display, liquid crystal display, liquid crystal display LCD का पूरा नाम है। अगर आपके घर में LCD TV होगा तो आप कैसे चेक करेंगे कि ओरिजिनल LCD है कि डुप्लीकेट LCD है? तो सबसे पहले आप जो LCD का डिस्प्ले है उसके सेंटर में आप हल्का सा प्रेस कीजिएगा, हल्का सा दबाइएगा तो देखिएगा सर्कुलर शेप में कोई सिंबल शो हो रहा है कि नहीं। अगर मतलब कोई वृत्तीय आकार में कोई आकार वहाँ छप रहा है तो समझिए आपका LCD ओरिजिनल है, अगर नहीं छप रहा समझिए आपका LCD डुप्लीकेट है। नेक्स्ट आपको ले चलते हैं ईट। जब आप लोग खाना खाते हैं, खाना खाने को इंग्लिश में बोलते हैं ईट, लेकिन कभी आपने नोटिस किया है कि ईट का पूरा नाम क्या होता है? तो मैं आज आपको बताऊंगा ईट का पूरा नाम क्या होता है। ईट बोले तो energy and taste, energy and taste इस ईट का पूरा नाम है, एनर्जी एंड टेस्ट। नेक्स्ट आपका है डीवीडी। जिसके घर में डीवीडी अगर होगा भी उसको भी नहीं पता होगा कि डीवीडी होता क्या है और डीवीडी का फुल नेम क्या है, उसको भी नहीं पता होगा। तो मैं आज आपको बताऊंगा DVD digital versatile disc, digital versatile disc. अच्छा आप लोग बताइए सीडी का फुल नेम कोई जानता है? आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको कमेंट बताऊंगा सीडी का फुल नेम क्या होता है। नेक्स्ट आपका आता है पीडीएफ। आप लोगों का जब कोई परीक्षा का एडमिट कार्ड आता है, जब कोई परीक्षा का आपका एडमिट कार्ड आता है तो पीडीएफ फॉर्मेट में होता है। या आप लोग कोई फॉर्म भरते हो, कोई भी डॉक्यूमेंट अगर डाउनलोड करते हो आप नेट से तो पीडीएफ फॉर्म में होता है। तो कभी आपने नोटिस किया कि पीडीएफ का पूरा नाम क्या होता है? पीडीएफ का पूरा नाम होता है portable document format, portable document format. Next आपका HDMI, आप जब कोई मोबाइल फ़ोन लेते हो तो चेक करते हो कि इसका स्क्रीन जो इसका डिस्प्ले है फुल एचडी है या फुल एचडी नहीं है। तो एचडी का मतलब क्या होता है, आपने कभी नोटिस किया? उसका पूरा नाम क्या होता है? इसका पूरा नाम होता है high definition multimedia interface. High definition multimedia interface. जितने भी शॉर्ट फॉर्म के नाम यूज किए जाते हैं उनका भी एक मतलब होता है, लेकिन लोग नोटिस नहीं करते हैं कि इसका मतलब क्या होता है। वही बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं और बच्चे मार खा जाते हैं कि काश इसको पढ़ा होता तो ये भी एक दो नंबर मिल जाता। नेक्स्ट आपका वाला चलते हैं एटीएम। आप लोग एटीएम कार्ड को यूज करते हो, लेकिन कभी आपने नोटिस किया है कि एटीएम कार्ड का फुल नेम क्या होता है? नहीं नोटिस किया तो मैं आपको बताऊंगा ना। Automated teller machine, automated teller machine ATM का पूरा नाम होता है। नेक्स्ट आपका ले चलते हैं जीपीआरएस। जब किसी के लोकेशन को ट्रेस करने के लिए जीपीआरएस का प्रयोग किया जाता है तो कभी नोटिस किया कि जीपीआरएस का फुल नेम क्या होता है, जीपीआरएस होता क्या है? मैं बताऊंगा आपको जीपीआरएस का फुल नेम होता क्या है। General pocket radio service, general pocket radio service. Next आपका ईटीसी। जब कोई आप इंग्लिश में कोई सेंटेंस लिखते हो, एक पैराग्राफ लिखते हो, तो लास्ट में लिखते हो ईटीसी। अगर किसी के और भी टाइप हैं तो फिर लिख देते हो ईटीसी। तो ईटीसी का फुल नेम आपको पता है, कभी नोटिस किए हो कि ईटीसी का फुल नेम होता क्या है? आप इसको हिंदी में यूज करते हो इत्यादि, इत्यादि या फिर आदि, मतलब अनंत, इसकी कोई गिनती नहीं है, उसी को बोलते हैं ईटीसी, हिंदी में बोलते हैं ईटीसी। तो कभी आपने नोटिस किया है कि ईटीसी का पूरा नाम क्या होता है? तो मैं बताऊंगा आपको, एटसेट्रा, एटसेट्रा ईटीसी का पूरा नाम है। ये सब बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। डीपी, सबसे अच्छा पॉइंट डीपी। आप सेल्फी लेते हो अपना, सबके पास इस टाइम एंड्रॉयड फ़ोन है, सब लोग सेल्फी लेते हैं। कहीं घूमने गए वहाँ सेल्फी लिए, कहीं किसी से मिलने गए वहाँ सेल्फी लिए, किसी मंदिर में गए, किसी मस्जिद में गए वहाँ सेल्फी लिए। उसके बाद फिर इसमें तो देखा जाए तो हर एक मूड पे यार सेल्फ सेल्फी लोग लेते हैं। हर एक उनकी कोई भी एक्टिविटी हो उनको सेल्फी लेना है तो लेना है। आजकल यार तो लोग देखते हैं, मैं देखता हूँ कि आजकल लोग तो आ, क्या बोलते हैं, किसी की मृत्यु हो जाती है उसके साथ भी लोग सेल्फी लेते हैं। सेल्फी का इतना क्रेज चल रहा है पूरे विश्व में। तो कभी मतलब नोटिस किए हो कि डीपी जो हम लगाते हैं उसका फुल नेम होता क्या है? तो मैं आज आपको बताऊंगा। डीपी बोले तो डिस्प्ले पिक्चर, जो आपके डिस्प्ले पे पिक्चर शो कर की करे वही डीपी होता है। जो आपके डिस्प्ले पे पिक्चर शो करे वही डीपी होता है। नेक्स्ट आपका वाईफाई। वाईफाई अधिकतर लोग जानते हैं, अधिकतर लोग नहीं जानते हैं। वाईफाई किसी दो डिवाइस को आपस में कनेक्ट करने की प्रक्रिया को वाईफाई किया कहा जाता है, जिसके माध्यम से इंटरनेट का यूज किया जाता है। किसी अन्य व्यक्ति के मोबाइल में सेटिंग में जाके उसका हॉटस्पॉट ऑन करके अपने मोबाइल का वाईफाई ऑन कीजिए तो आपस में दोनों डिवाइस कनेक्ट हो जाते हैं। उसके माध्यम से उसका इंटरनेट आप आसानी से यूज कर सकते हैं। वही वाईफाई का वर्किंग प्रोसेस है। तो कभी आपने नोटिस किया है कि वाईफाई का फुल नेम होता क्या है? तो मैं आज आपको बताऊंगा वाईफाई का पूरा नाम होता क्या। वायरलेस फिडेलिटी। वायरलेस फिडेलिटी मतलब वाईफाई का ऐसा सिस्टम है जो बिना किसी एक्सटर्नल वायर का यूज किए बिना हम इंटरनेट का आसानी से प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका पैन कार्ड। आप लोग पैन कार्ड बनवाते हैं, कोई भी अकाउंट खुलता है आज के टाइम में 2018 के बाद जितने भी अकाउंट खुलते हैं उनमें पैन कार्ड ज़रूर मांगा जाता है ट्रांजैक्शन के लिए। अगर आप एटीएम लेना चाहते हैं तो पैन कार्ड मस्ट है। पैन कार्ड के बिना एटीएम आपका बैंक नहीं देता है। और पैन कार्ड का नाम अधिकतर लोग जानते हैं, अधिकतर लोग नहीं जानते हैं, लेकिन जो नहीं जानते हैं उनके लिए ये video में मैंने बनाया है कि पैन कार्ड का मतलब क्या होता है, ईटीसी का मतलब क्या होता है, HDMI का मतलब क्या होता है, डीपी का मतलब क्या होता है, डीपी का फुल नेम क्या होता है। तो पैन कार्ड का फुल नेम होता है permanent account number. Permanent account number आपका पैन के माध्यम से जो बन जाता है वही आपका अंत तक रहता है। अगर आप उसमें कोई करेक्शन कराना चाहते हैं तो आपका पैन नंबर सेम रहेगा। आप address, name, date of birth, photo, signature change होता है, लेकिन पैन नंबर कभी चेंज नहीं होता है। नेक्स्ट आपको ले चलते हैं F I R. F I R बोले तो किसी को अगर हम कोई कष्ट पहुंचा रहे हैं तो हमारे प्रति जाके पुलिस स्टेशन में एफ I R report दर्ज कराता है। तो कभी नोटिस किए हो कि एफ I R का फुल नेम क्या होता है? तो मैं आज आपको बताऊंगा एफ I R का पूरा नाम क्या होता है। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। किसी भी मसला का व्यक्ति अगर जाके पहले रिपोर्ट दर्ज करा दे तो उसके नाम से एफ I R दर्ज हो जाता है, जिसके प्रति उसका लफड़ा हुआ रहता है। तो एफ I R का पूरा नाम क्या होता है? First information report. Next आपको ले चलते हैं डेट। ये सब बहुत ही बारीकी क्वेश्चन है जो आप नोटिस कीजिए तो देखिए आपको मतलब इतने जो हम डेली यूज करते हैं उसका मतलब हमको नहीं पता है, उसका पूरा नाम मुझे नहीं पता है।
तो आप इसको जानकारी रखिए क्योंकि बहुत ज़रूरी है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन लोग नोटिस नहीं करते हैं बारीकी चीज़ों को जो डेली यूज करते हैं। भाई आप कहीं भी कोई भी काम करोगे तो सबसे पहले डेट लिखते हो, आज कौन सा दिन है, तो आपको डेट का मतलब पता होना चाहिए, डेट का फुल नेम पता होना चाहिए, डेट का मतलब क्या होता है आज मैं आपको बताऊंगा। Date and time evolution, date and time evolution date का पूरा नाम होता है। नेक्स्ट, बाय बाय। आप किसी व्यक्ति से मिलने जाते हैं, आप किसी से किसी भी से मिलने जाते हैं, व्यक्ति, महिला, बच्चा, कोई भी हो गया, आप मिलते हैं। जब आप अपने घर को वापस जाते हैं उससे मिलने के बाद, या आप ड्यूटी जाते हैं, आप स्कूल जाते हैं, घर में बोलते हैं मम्मी बाय बाय, पापा बाय बाय, भैया बाय बाय। तो कभी आपने नोटिस किया है कि बाय बाय का फुल नेम क्या होता है? नहीं नोटिस किया है तो मैं आज आपको बताऊंगा क्या होता है बाय बाय का full name. Be with you every time, be with you every time.
अगर आपको हमारा video अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे video को आप लाइक कीजिए और video को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।